दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में ज्योग्राफी वाले सेक्शन की डिस्कशन किया जाएगा, जो सीडीएस में पूछे गए क्वेश्चन है। इसके पहले दो वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं। वीडियो नंबर वन में करंट अफेयर्स वाले क्वेश्चन का डिस्कशन किया गया। वीडियो नंबर टू में पॉलिटी वाले क्वेश्चन का डिस्कशन किया गया। वीडियो नंबर तीन है जिसमें ज्योग्राफी के क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। आइए शुरू करते हैं। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा विनिर्दिष्ट भूकंप संकट क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन अधिक जोखिम में होंगे? पहला ऑप्शन सिकंदराबाद में शाहजी, इंदौर में रणबीर, पिथौरागढ़ में मालती, भुवनेश्वर में मैत्री। तो जो हिमालयी क्षेत्र है वो अधिक भूकंप प्रवण क्षेत्र है क्योंकि वो नवीन वलित पर्वत से निर्मित है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर जब हिमालयी क्षेत्र की बात होती है तो ये आएगा उत्तराखंड का पिथौरागढ़ में मालती, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सरकार देश के सूखा संभावित क्षेत्रों के लिए एक योजना तैयार करना चाहती है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र पर प्रमुखता से ध्यान केंद्रित किया जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ये कच्छ क्षेत्र गुजरात वाला, यहाँ पर प्रमुख रूप से ध्यान दिए जाने की जरूरत है। अगला क्वेश्चन, चार व्यक्ति भारत के भिन्न भिन्न राज्यों की यात्रा कर रहे हैं, आप हिम झंझावत से बचाव के लिए किसे परामर्श देंगे? तो हिम झंझावत ये कहाँ आता है? तो इसकी बात की जाए तो जो उच्च अक्षांश के क्षेत्र होते हैं, यहाँ उच्च अक्षांश में अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा जो ब्लिजार्ड आता है वो अरुणाचल प्रदेश जैसे भूभाग में आता है, तो अरुणाचल प्रदेश जाने वाले व्यक्ति को ये सलाह दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य रोपड़ कृषि के क्षेत्र में प्रोमिनेंट नहीं है? तो यहाँ पूछ रहा प्लांटेशन एग्रीकल्चर की बात हो रही है, तो प्लांटेशन एग्रीकल्चर असम में भी होता, नागालैंड में होता, केरल में होता, लेकिन राजस्थान में प्रोमिनेंट के रूप में नहीं होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, अटल सुरंग से किन दो शहरों के बीच की दूरी कम हो गई? तो लेह एवं मनाली के बीच अटल सुरंग का निर्माण किया गया है। अटल सुरंग ये पूर्वी पीर पंजाल में है, ये भी कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसका पूर्वी पीर पंजाल में स्थित है, मनाली व लेह के बीच इसका विस्तार है। अगला, निम्नलिखित में से किस जीवमंडल संरक्षित क्षेत्र बायोस्फीयर रिजर्व ज्वार नदमुख पुलिन प्रवाल भित्ति लवण कच्छ मैंग्रोव वाले द्वीप समूह में सम्मिलित है? यानी बायोस्फीयर रिजर्व भी है, एस्चुरी भी है, पुलिन बीच भी है, प्रवाल भित्ति भी है, लवण कच्छ व मैंग्रोव वन भी हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मन्नार की खाड़ी जीव मंडल संरक्षित क्षेत्र, इसका बी सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन पूछा गया कि पर्वतों से आने वाले झरने और नदियों, नदियाँ, चट्टानों और बोल्डर की भारी सामग्री का निक्षेप जो होता है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे भाबर के नाम से जाना जाता है। तो हिमालय, हिमालयी क्षेत्र से जैसे भारत में बात की जाए तो नदियाँ निकलती हैं, तो सबसे ऊपर वाला क्षेत्र क्या कहलाता? भाबर कहलाता है। और उसके बाद फिर आपका तराई कहलाता, फिर आपका बांगड़ क्षेत्र कहलाता है और फिर खादर कहलाता, और अंत में फिर डेल्टाई क्षेत्र यानी कि सुंदरबन वाला ये होता है। तो यहाँ पर आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका यहाँ आंसर भाबर हो जाएगा। अगला, भूकंप द्वारा होने वाली क्षति की मात्रा निम्नलिखित में से किससे प्रभावित नहीं होती है? तो ये प्रभावित पहला भूकंप की तीव्रता से बिल्कुल प्रभावित होती है, जनसंख्या घनत्व से इससे भी प्रभावित होती है, भवन के प्रकार से होती है, लेकिन क्षेत्र की जलवायु का सीधा संबंध भूकंप द्वारा होने वाली क्षति की मात्रा से नहीं है। अगला, एवलांश निम्नलिखित में से किस प्रकार की आपदा है? तो जो एवलांश होता है ये टेरेस्ट्रियल फिनोमेना है, यानी स्थलीय, इसे टेरेस्ट्रियल कहा जाता है, वहाँ पर ये घटित होती है, यानी स्थल पर होती है। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि बाह्य निवेश इनपुट के बिना किसी भौगोलिक क्षेत्र में आधार रेखा स्तर पर किसी संक्रमण का लगातार बने रहना ये किस नाम से जाना जाता है? तो इसे इंडेमिक के नाम से जाना जाता है। और जब ये पूरे विस्तृत क्षेत्र में फैल जाता है तो उसी को किस नाम से जानते हैं? उसी को पेंडेमिक, महामारी या विश्वमारी के नाम से जाना जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इंडेमिक इसका आंसर हो जाएगा। अगला ज्योग्राफी वाले अन्य क्वेश्चन की इसमें बात करते हैं जो पूछे गए हैं। इसके बाद अगले वीडियो में आपको हिस्ट्री के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पॉलिटी वाले क्वेश्चन का डिस्कशन पिछले वीडियो में किया जा चुका है, तो आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। तो अगला जो हाँ क्वेश्चन है, हाँ ये क्वेश्चन देखिए ज्योग्राफी का है। डी बेंगलुरु से नई दिल्ली की अपनी रेल यात्रा लघुत्तम मार्ग से करती है। उक्त यात्रा के दौरान वह निम्नलिखित में से किस नदी को पार नहीं करेगी, ये पूछ रहा है। यानी बेंगलुरु से नई दिल्ली की अपनी यात्रा के लिए यात्रा, बेंगलुरु आपको पता है, अगर भारत में बात किया जाए कि बेंगलुरु कहाँ है तो ये बेंगलुरु यहाँ कर्नाटक में है, कर्नाटक में। आपको ये भी पता महाराष्ट्र से दो नदियाँ निकलती हैं, एक का नाम है गोदावरी और दूसरी का नाम है कृष्णा। तो यहाँ गोदावरी भी काट दीजिए क्योंकि इसको पार करना ही करना पड़ेगा जब इधर आप दिल्ली की तरफ आ रहे हो।
ठीक, महानदी तो यहाँ छत्तीसगढ़ के दंडकारण्य प्लेटो से निकलती है, लेकिन जब महाराष्ट्र चूंकि कर्नाटक से आ रहे हो तो चूंकि ये दोनों नदियाँ पूरब की तरफ बहती हैं तो इनको आपको पार करना ही करना पड़ेगा। तो आ, आ, ये गोदावरी भी पार करना होगा, कृष्णा भी नदी पार करना होगा, तो दो तो ये ऑप्शन कट गए, आंसर नहीं हो सकता। फिर बचा है यहाँ यमुना और नर्मदा। यमुना और नर्मदा की बात किया जाए तो नर्मदा नदी भी अमरकंटक यानी मध्य प्रदेश के अमरकंटक प्लेटो से निकलती है। एक आप कह सकते हैं कि इधर एक किनारा होके तो ये लंबा रास्ता हो जाएगा, यहाँ लघुत्तम मार्ग छोटा से छोटा बताया जा रहा है कि पार करके वो दिल्ली पहुंचेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब छोटा मार्ग सीधे होके कोई आएगा तभी पहुंच सकता, तो उस कंडीशन में नर्मदा नदी को भी पार करना होगा, तो ये भी आंसर नहीं होगा। सही आंसर क्या होगा, ये बी वाला, यमुना नदी को पार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि यमुना नदी के किनारे खुद दिल्ली स्थित है, तो ये पार नहीं करना पड़ेगा। तो इसका छप्पन का आंसर क्या हो जाएगा, छप्पन का आंसर बी हो जाएगा, जो कि अप्लाइड क्वेश्चन था ज्योग्राफी का। अगला, निम्नलिखित में से निम्नलिखित विशेषताओं के आधार पर राज्य की पहचान कीजिए। कर्क रेखा इस राज्य से होकर गुजरती है। इस राज्य का उत्तर दक्षिण में विस्तार अधिक है। इस राज्य की बांग्लादेश और म्यांमार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। तो आपको पता है कि भारत की अगर बात किया जाए तो ये अरुणाचल प्रदेश, इधर अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, तो लास्ट वाला इधर से आप पूर्वोत्तर भारत का आओगे तो पहला राज्य अरुणाचल प्रदेश है, फिर नागालैंड है, फिर मणिपुर, मिजोरम। जो ये लास्ट वाला मिजोरम है इससे हो करके कौन सी, ये बांग्लादेश के साथ इधर आपका बॉर्डर बनाता है, इधर म्यांमार के साथ, तो इससे हो करके कर्क रेखा भी गुजरती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये इस दिए गए क्वेश्चन का आंसर मिजोरम हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को और देखते हैं कि एम एक ऐसे संघ राज्य क्षेत्र का भ्रमण करना चाहता है जो 34 डिग्री नॉर्थ व 77 डिग्री ईस्ट पर स्थित है। उसने निम्नलिखित में से किस संघ राज्य क्षेत्र में जाने की योजना बनाई होगी। अगर बात करें भारत की, तो भारत का जो ये छोर है वो लास्ट वाला छोर है। आपको पता है कि 8 डिग्री 7 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट, यहाँ पर आपका जो दिया गया 34 दिया गया, यानी लास्ट छोर जो इंदिरा पोल है वो 37 डिग्री 6 का मतलब हुआ 34 डिग्री इसी के जस्ट हल्का सा नीचे होगा। तो इसका मतलब अंडमान निकोबार तो बहुत नीचे है, ये कट जाएगा, लक्षद्वीप भी नीचे ये कट जाएगा, पुडुचेरी भी कट जाएगा। तो सही आंसर सीधे आप क्या लगाइए, लद्दाख लगाइए। तो इसका आंसर सही क्या हो जाएगा, लद्दाख हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, की बात करते हैं कि एक परिचर्चा में अरुणाचल प्रदेश से एम, असम से जे, मेघालय से एन, नागालैंड से एस या दावा करते हैं कि 2011 की जनगणना के अनुसार उनके राज्य में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है। सही दावा करने वाले व्यक्ति की पहचान कीजिए। तो इसमें जो दिए गए अरुणाचल प्रदेश तो सीधे एम को काट दीजिए, क्योंकि यहाँ पर जनसंख्या घनत्व सबसे कम है जो कि सत्रह है, पूरे भारत में सबसे कम है। उसके बाद नागालैंड में ये भी काट दीजिए, यस वाला नागालैंड कट गया। उसके बाद मेघालय की भी कम ही है तो ये आपका एन काट दीजिए। दिए गए ऑप्शन में कौन जे है और जे किसकी पहचान करता है, और जे की पहचान असम से है, तो इसमें असम इसका जे आंसर सही हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसमें कुछ क्वेश्चन साइंस के पूछे गए हैं, हम इसमें क्वेश्चन ज्योग्राफी वाले देख रहे हैं। ज्योग्राफी वाले इस क्वेश्चन पे आ जाइए। ये क्वेश्चन पूछ रहा भूपर्पटी में कार्बन का अनुमानित प्रतिशत कितना है, यानी पृथ्वी का, पृथ्वी पर कार्बन का परसेंटेज पूछा है, तो ये परसेंटेज जीरो दशमलव जीरो टू फाइव परसेंट है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर भी बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं कि अगला क्वेश्चन है, किसी क्षेत्र की वनस्पति के अध्ययन के दौरान प्रायः समष्टि और समुदाय जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन किसी समष्टि को सर्वोत्तम रूप से परिभाषित करता है? पहला ऑप्शन है एक ही समय पर एक ही क्षेत्र में रहने वाली किसी जाति के जीवों का समूह। दूसरा, विभिन्न मौसमों में विभिन्न क्षेत्रों में रहने वाली किसी जाति के जीवों का समूह। अगला, जीवी और अजैव घटकों से बनी कोई इकाई। चौथा, एक ही समय पर एक ही क्षेत्र में रहने वाली एकाधिक जातियों के जीवों का समूह। तो यहाँ पर किसका समष्टि, व्यष्टि का मतलब एक इंडिविजुअल कोई प्रजाति है तो उसको व्यष्टि कहा जाता, लेकिन जब समष्टि की बात आती है तो इसमें कई जातियों के समूह को कहा जाता है। पहले ऑप्शन में विचार करें, सर्वोत्तम ऑप्शन इसमें विकल्प का चुनाव करना, एक ही समय पर एक ही क्षेत्र में रहने वाली किसी जाति के जीवों का समूह, विभिन्न मौसमों में विभिन्न क्षेत्रों में रहने वाली किसी जाति के जीवों का समूह, जीवी और अज-, अजैव घटकों से बनी कोई इकाई। दूसरा, एक ही समय में एक ही क्षेत्र में रहने वाली एकाधिक जातियों के जीवों के समूह को ही समष्टि कहा जाता है। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं कि क्या कोई और ज्योग्राफी का क्वेश्चन इसमें पूछा गया है।
तो ये करंट के क्वेश्चन हैं जिसका डिस्कशन ऑलरेडी किया जा चुका है। हाँ, ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन ये टाइम जोन से पूछा गया है, इसका क्वेश्चन देखते हैं। भारत के का टाइम जोन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सही है? समग्र देश के लिए एक मानक समय है। भारत का एक ही मानक समय है जिसे बयासी एंड हाफ डिग्री ईस्ट को अपनाया गया, जो कि जो प्रधान मध्याह्न समय रेखा है उससे पाँच घंटे, पाँच एंड हाफ, साढ़े पाँच घंटे क्या है, आगे है। तो ये आपका पहला तो सही है। दूसरा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह लक्षद्वीप समूह के भिन्न काल क्षेत्र हैं, ये गलत है। तीसरा, भारतीय मानक समय रेखा जीएसटी से ग्रीन विच मीन टाइम से साढ़े पाँच घंटे पीछे है, नहीं पीछे नहीं आगे है, तो इसका आंसर होगा ओनली वन, केवल एक सही होगा। अगला, डी ने हाल ही में खारदुंगला, नुब्रा घाटी और विभिन्न बौद्ध मठों का दौरा किया। उसने निम्नलिखित में से किस संघ राज्य क्षेत्र का दौरा किया? तो ये जो खारदुंगला या नुब्रा घाटी या कई विभिन्न बौद्ध मठ हैं ये लद्दाख में स्थित हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लद्दाख हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में मानसून की अरब सागर शाखा और बंगाल की खाड़ी शाखा दोनों से वर्षा होती है? यानी कि ये भारत है तो एक तो शाखा ये इधर से जाती है, एक शाखा इधर से जाती है, तो जो ये अरब सागर से शाखा प्रवेश करती, बे ऑफ बंगाल से करती है, और इसको उत्तर पूर्वी मानसून और इधर से जो बे ऑफ बंगाल से शाखा वो अरब सागर से शाखा प्रवेश करती है, इसी को किस नाम से जाना जाता? इसी शाखा को दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से जाना जाता और दोनों से वर्षा प्राप्त करती है। तो ये वाला जो मिलन क्षेत्र होगा ये वर्षा दोनों से प्राप्त करेगा। और दिए गए ऑप्शन में मिलन क्षेत्र कौन सा आएगा? तमिलनाडु हो नहीं सकता, मेघालय हो नहीं सकता, महाराष्ट्र हो नहीं सकता, तो आंसर सीधे निकलेगा पंजाब। तो इसका आंसर हो जाएगा पंजाब। अगला, इंसेप्टिसोल, एंटीसोल, वर्टिसोल एंड मोलीसोल निम्नलिखित में से किसके वर्ग के अंतर्गत आते हैं? तो ये विभिन्न प्रकार की मृदा होती हैं, मृदा के प्रकार होते हैं। यश ने भारत के किसी राज्य के भ्रमण के दौरान समोच्च बांध और समोच्च जुताई देखी। निम्न में से कुछ राज्य की पहचान कीजिए। तो ये हिमालयी जो क्षेत्र होता है, पर्वतीय क्षेत्र होता है, वहाँ पर इस प्रकार की जो समुच्च रेखी कंटूर फ्लोइंग या कंटूर जो बांध पाए जाते हैं, तो दिए गए ऑप्शन में कौन पर्वतीय क्षेत्र है? तो हिमाचल प्रदेश है। तो हिमाचल प्रदेश इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। इसके अलावा और देखते हैं क्या कोई और क्वेश्चन है, तो इसमें और क्वेश्चन इसमें नहीं है। टोटल जितने ज्योग्राफी के क्वेश्चन थे सारे के सारे ज्योग्राफी क्वेश्चन एक दो हटा करके अप्लाइड बेस क्वेश्चन पूछे गए थे और क्वेश्चन का लेवल ठीक ठाक है। तो ये इसके बाद अन्य सेक्शन का आपको डिस्कशन मिलेगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।